नागपुर से दो अगस्त को जबलपुराई भाजपा अल्प संक्यक मोचा नेत्री सना और फेहिना खान लापता हो गई परिजन ने हत्या कर शब हिरन नदी में फेके जाने की आशनका जताई है भाजपा नेत्री सना खान को दो प्रदेशों की पुलिस तलाश कर रही है पर अभी तक ना ही सना खान का पता चला है और ना ही अमित साहु का भाजपा नेत्री के परिवार की उम्मीदें भी तूटती जा रही है सना के भाई का आरोप है कि जैसे ही वा जबलपुराई थी वे उसी समय पप्पु साहू ने उसकी हत्या करलाश को हिरन नदी में फेक कर गया भूचुका है सना की तेलाश में महरास्ट पुलिस ने भी चार दिन जबलपुर गुजारे लेकिन कहीं कुछ पता नहीं चला ठक हार कर नागपुर पुलिस वापस लोड़ गई MP पुलिस भी सना और अमिस्ताहू के मोबाईल लोकेशन तक ही अभी तक सीमित है कि यहां पर आने का करण ऐसा था कि दो तारिक से हमारी सिस्टर है अलपसंकर मुर्चा में वह भारती जन्ता पाइटी की बहामरति मंद्री थी सना खान वह यहां पर रावल्टान एरिया में आई हुई थी और यहां से दो तारिक से मिसिंग है हमें ऐसा पता चला है कि उसका मडर हो चुका है और उसके हत्या करके लाश को हिरन नदी में फेक दिया गया है परन्तु यहां का प्रशाशन इतना प्रशाशन स्लो चल रहा है कि दो तारिकी घटना को आज तक के आइडेंटिफाई नहीं कर पाए बौडी कहां है यह हमें पता नहीं है परिजन सारे परेशान है और सभी जगे हो हला हो गया है पुरे नाकपुर शहर की मिडिया एक्ट जादी है जी मेरी जो सिस्टर है वह एक तारीक को नापुर से निकले ते जबलबुर आने के लिए रात में बस में बैटे यहां मॉर्निंग में पहुच गये राजूला टाउन में हम इस साउ के तरफ में पहुचने के बाद उन्हें एक दो बार एक बार समय कॉल किया साथ भी तो जो घर पेते हैं उसे बात चीत हुई थी उसके बाद में फिर हमने वापस उनको कॉल लागाने की गोशिश खड़े बड़े बीयाने तो नमब